स्टूडेंट्स, तो अभी राइट now मैं आपको एक ray optics का टॉपिक डिस्कस कर रहा हूं। ये सिल्वर्ड होलो लेंस, ठीक है, ऑलरेडी मैं इसको डिस्कस किया हूं। अब ये बात करनी इसमें, जैसे कि मान लो कि ये आपका हॉलो है और इसको सिल्वर्ड किया हुआ है। अब समझो कि अब इसमें तुम कोई पैरेलल रेज भेज रहे हो, ठीक है, और ऐसा दिया हुआ है कि ये आपको फाइनली रिफ्लेक्ट हो करके एक बार रिफ्रैक्ट करेगा और फिर ऐसे तो रिफ्रैक्ट करेगा ही नहीं, क्योंकि हॉलो है तो ये एयर है तो ये भी एयर है। एक तरह से देखा जाए तो रियली है तो देखा जाए तो ये कॉनकेव मिरर ही हुआ। और ऐसा कुछ ऐसा दिया हुआ है कि आपको ये फाइनल जो रेज, अ, मीट कर रहे हैं वो 0.2 मीटर पर, ठीक है ना। अब इसको अगर वाटर इसमें फिल्ड अप कर दोगे तो अब ये जो रेज रिफ्लेक्ट करके कहाँ पर मीट करेंगे, ठीक है ना, फाइनल जो मीटिंग पॉइंट होगा वो फाइंड करनी है। तो अब देखो ये मुझे तुम लोग बताओ कि ये तो अभी फिल-, फिलहाल तो पहला केस में क्या है तुम्हारा हॉलो है, तो हॉलो है तो ये तो एयर है, ये भी एयर है, तो एक तरह से देखा जाए तो ये focal length of the mirror हो गया आपका 0.2, ठीक है, ये 0.2 हो गया। इसका रेडियाई ऑफ the curvature कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 0.4 हो जाएगा, क्योंकि, अ, कॉनकेव मिरर या कॉन्वेक्स मिरर में जो radius of curvature focal length का डबल, ठीक है। तो अब देखो हम लोग वो पानी भरने के बाद उसका फिर देखते हैं। देखो अब ये बोलो, ये तुम्हारा सिल्वर्ड हो गया और ये हो गया वाटर। तो अब ये इसमें जो फोकल लेंथ होगा वन बाई एफ, तो इसका one by F M minus two by F L, ठीक है। तो इसका तो one by minus zero point two concave mirror है, माइनस और टू टाइम्स, अब ये एफ एल, एफ एल का आपको one by F N L N M minus one, one by R one minus one by R two, plus minus plus minus sign के साथ। तो अब ये आपका फोर बाई थ्री, तो यहाँ पर four by three minus one और बाकी तो सराउंडिंग एयर है, ठीक है। और ये इसका तो प्लस हो जाएगा, ये माइनस, तो one by zero point four minus minus zero point four, ठीक है, ये माइनस साइन, समझ में आ रहा बात। तो ये देखो अब इसको सॉल्व करते हैं, आ, कितना होता है फाइनली, ये वन बाई एफ, तो ये minus one by zero point two, four by three तो वन बाई थ्री तो माइनस टू बाई थ्री, और ये वन, ये तो प्लस प्लस हो जाएगा तो one by zero point two, तो one by zero point two आपका minus one by zero point two common, one minus two by three, ठीक है। तो फाइनली हमारा हो गया minus one by zero point two, one by थ्री, ठीक है। ओ सॉरी, ये ऐड हो जाएगा ना, ये हो गया ऐड, माइनस कॉमन ले लिया तो ये हो गया तुम्हारा फाइव बाई थ्री, तो minus five by zero point six, तो ये F is equal to minus zero point six, तो ये minus zero point one two, तो ये आपका आंसर हो गया minus zero point one two metre, right, okay.